नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा-६ विषय हिंदी इकाई-३ जरा मुस्कुराइए का अभ्यास करेंगे। जीवन में हास्य का बहुत ही महत्व है। हास्य जीवन के दुख को भुलाकर नई उमंग भर देता है। हंसने से हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है। आइए कुछ ऐसे चुटकुले पढ़ें कि जो आपको मुस्कुराने के लिए मजबूर करेंगे। हंसी मजाक को हम ज़्यादा महत्व नहीं देते, लेकिन दैनिक जीवन में इसका भी महत्व है। हंसने से मन प्रसन्न हो जाता है, चिंता, तनाव और उदासी छूमंतर हो जाते हैं। तो चलिए इकाई की शुरुआत करते हैं। मालिक किराएदार से, तुम मुझे किराया क्यों नहीं देते? किराएदार, आपने ही तो कहा था इसे अपना ही घर समझना। अनुवाद देखते हैं। માલિક ભાડૂતને, તમે મને ભાડું કેમ નથી આપતા? ભાડૂત, તમે જ તો કહ્યું હતું કે આને તમારું જ ઘર સમજજો. दूसरा देखते हैं, सोनू का सिर फट गया। डॉक्टर सोनू से, यह कैसे हुआ? सोनू डॉक्टर से, मैं पत्थर से कील ठोक रहा था। एक आदमी ने मुझसे कहा, गधे कभी खोपड़ी का भी इस्तेमाल कर लिया कर। अनुવાદ देखते हैं। સોનુને માથામાં ઈજા થઈ. ડોક્ટરે સોનુને પૂછ્યું, આ કેવી રીતે થયું? સોનુ કહે, હું પથ્થર વડે ખીલી ઠોકી રહ્યો હતો. એક માણસે મને કહ્યું, ગધેડા, ક્યારેક તો ખોપડીનો પણ ઉપયોગ કરતો રહે. अब चित्र में देखते हैं। जरा ऊंचा बोलो, तो वह व्यक्ति कहता है, माफ करे अंकल, इससे ऊंचा होकर मैं नहीं बोल सकता। इसके बाद के चित्र में है, डब्बू, इतिहास में तुम फेल कैसे हो गए? जवाब देता है, क्योंकि सभी प्रश्न उस समय के पूछे गए थे जब मैं पैदा भी नहीं हुआ था।
मुन्ना, पापा कल मैंने रात के डेढ़ बजे बजे तक पढ़ाई की। पिता, शाबाश बेटे, लेकिन रात को ग्यारह बजे के बाद तो सारे मोहल्ले की लाइट चली गई थी। मुन्ना, सच? मैं तो पढ़ने में इतना मगन था कि मुझे पता ही नहीं चला। अनुवाद देखते हैं। મુન્નો, પપ્પા, ગઈકાલે મેં રાત્રે દોઢ વાગ્યા સુધી અભ્યાસ કર્યો. પિતાજી, શાબાશ દીકરા, પરંતુ રાતના અગિયાર વાગ્યા પછી તો આખા મહોલ્લાની લાઇટ જતી રહી હતી. મુન્નો, સાચું? હું તો ભણવામાં એટલો મશગુલ હતો કે મને ખબર જ ન પડી. चित्र में देखते हैं। यह डाक खाने का चित्र है। मैं डाक खाने जा रहा हूँ। कितना भूखा है, कागज पत्र भी खा जाता है। बाल मित्रों, इकाई तीन जरा मुस्कुराइए यहाँ पूर्ण होती है। इसके बाद के वीडियो में हम इकाई चार पुस्तक हमारी मित्र का अभ्यास करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।